नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आज Hemant Soren की अग्नि परीक्षा के साथ कैबिनेट का विस्तार। मुख्यमंत्री Hemant Soren सोमवार को विधानसभा में बहुमत परीक्षण का सामना करेंगे। राज्यपाल की स्वीकृति के बाद विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने सत्र आहूत किया है। इस दौरान विश्वास प्रस्ताव पर पक्ष विपक्ष के बीच चर्चा के बाद मतदान होगा। Hemant Soren ने राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन को चौवालीस विधायकों का हस्ताक्षर युक्त समर्थन पत्र सौंपा है। Jharkhand मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस, राजद, भाकपा माले का उन्हें समर्थन प्राप्त है, जबकि विपक्ष के पास पर्याप्त आंकड़ा नहीं है। ऐसे में बहुमत परीक्षण के दौरान किसी बाधा की उम्मीद है। विशेष सत्र के पूर्व रविवार को सत्ता पक्ष के विधायकों की बैठक में रणनीति बनी है। यह निर्णय लिया गया है कि एकजुटता दिखाते हुए विपक्ष के आरोपों का प्रतिकार करना है। सत्र के दौरान सत्ता पक्ष के निशाने पर भाजपा होगी, इसकी वजह भी है। बता दें, पाँच माह पूर्व ईडी की कार्रवाई के बाद Hemant Soren को गिरफ्तार किया गया था। विपरीत परिस्थितियों में उन्हें पद छोड़ना पड़ा था। इस दौरान 28 जून को उच्च न्यायालय से उनकी जमानत याचिका स्वीकृत हुई है। वहीं सोमवार को मुख्यमंत्री Hemant Soren मंत्रिमंडल का विस्तार भी करेंगे। इसमें ज्यादा फेरबदल की संभावना नहीं है। झामुमो कोटे से बैद्यनाथ राम को शामिल किए जाने की चर्चा है, जबकि कांग्रेस के इरफान अंसारी का मंत्री बनना तय है। सत्ता पक्ष के विधायकों को 10 बजे तक विधानसभा पहुँचने का निर्देश। Jharkhand विधानसभा का एक दिन का विशेष सत्र सोमवार को होना है। मुख्यमंत्री Hemant Soren को विश्वास मत हासिल करना है। पक्ष और विपक्ष इसकी रणनीति को लेकर रविवार को देर रात तक बैठक करते रहे। सत्ता पक्ष की बैठक मुख्यमंत्री आवास में cm Hemant Soren की अध्यक्षता में हुई। सत्ता पक्ष के सभी विधायकों को सोमवार को सुबह दस बजे तक Jharkhand विधानसभा पहुँचने का निर्देश दिया गया। हालाँकि सभी विधायकों को देर रात बैठक के बाद राजकीय अतिथिशाला में रोकने की भी तैयारी थी, लेकिन विधायकों ने कहा है कि वे सभी समय पर पहुँच जाएँगे। बैठक में झामुमो और कांग्रेस की ओर से व्हिप भी जारी किया गया। वहीं पार्टी के सभी विधायक सरकार के पक्ष में मतदान कर सके। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने सत्ता पक्ष के विधायकों को सदन में विश्वास मत के दौरान एकजुटता दिखाने का निर्देश दिया है। उन्होंने कहा है कि सदन में विश्वास मत हासिल करने के तुरंत बाद राजभवन में शपथ ग्रहण भी होना है। Jharkhand में 10 के बाद अच्छी बारिश के आसार। राजधानी समेत Jharkhand में 10 जुलाई के बाद बारिश होने की अनुमान जताया गया है। इस दौरान राज्य में कहीं-कहीं छिटपुट बारिश हो सकती है। मौसम साफ होने के कारण अगले तीन दिनों के दौरान तापमान दो से तीन डिग्री तक वृद्धि हो सकती है। राजधानी समेत राज्य के अधिकांश जिलों का मौसम साफ रहेगा। पश्चिमी सिंहभूम का तापमान सबसे ज़्यादा अधिकतम सैंतीस पॉइंट जीरो डिग्री दर्ज किया गया, जबकि रांची का अधिकतम तापमान इकतीस पॉइंट सात डिग्री सेल्सियस रहा है। वहीं रांची के तापमान में पिछले 24 घंटे की तुलना में करीब दो डिग्री की वृद्धि हुई। रांची का न्यूनतम तापमान राज्य में सबसे कम 24.0 डिग्री सेल्सियस रहा।
मेदिनीनगर का अधिकतम चौंतीस पॉइंट चार और न्यूनतम पच्चीस पॉइंट पाँच तथा जमशेदपुर का अधिकतम तैंतीस पॉइंट छः और न्यूनतम पच्चीस पॉइंट सात डिग्री सेल्सियस रहा है। बारिश में डूबा धनबाद एनएमएमसीएच। धनबाद में रविवार की शाम हुई बारिश में एनएमएमसीएच की ड्रेनेज सिस्टम की पोल खुल गई है। यहां कुछ ही देर के लिए हुई बारिश में एनएमएमसीएच के कई वार्डों में पानी घुस गया। अस्पताल के पुरुष व महिला मेडिसिन, आईसीयू, पॉइजन सर्जरी व बर्न वार्ड में पानी भर गया है। आईसीयू, मेडिसिन व सर्जरी विभाग में दो दो फीट तक पानी भर गया। इससे मरीजों के साथ स्वास्थ्य कर्मियों को काफ़ी परेशानी हो रही है। ज्ञात हो कि एनएमएमसीएच परिसर में ड्रेनेज निर्माण का कार्य चल रहा है। कई जगह पर अस्पताल के प्रवेश द्वार से ऊंची कवर नालियां बना दी गई है। इससे बरसात का पानी निकल नहीं पा रहा। कुछ समय के लिए बारिश होने पर अस्पताल के विभिन्न वार्डों में पानी घुस जा रहा है। जेएसएससी पीजीटी परीक्षा की सीबीआई जांच की मांग। राजभवन के पास जेएसएससी पीजीटी परीक्षा में हुए भ्रष्टाचार के खिलाफ तेईस दिनों से धरना दे रहे अभ्यर्थियों से धरना स्थल पर बीजेपी का उच्च स्तरीय प्रतिनिधिमंडल मिला। उस प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी ने किया। अमर बाउरी ने कहा है कि अभ्यर्थियों के पास पीजीटी परीक्षा में हुए व्यापक भ्रष्टाचार के पुख्ता प्रमाण है, लेकिन सरकार ने कोई कार्रवाई नहीं की। राज्य सरकार धरना पर बैठे युवाओं को धमकी दे रही है। वृद्धावस्था विधवा दिव्यांग पेंशन की राशि बढ़ाए सरकार। जमशेदपुर जन कल्याण समिति की बैठक रविवार को महानगर अध्यक्ष शंभू चौधरी की अध्यक्षता में हुई। बैठक में वृद्धावस्था पेंशन, विधवा पेंशन और दिव्यांग पेंशन की राशि पर चर्चा की गई। महानगर अध्यक्ष शंभू चौधरी ने कहा है कि जीवन स्तर को सुदृढ़ बनाने के लिए सरकार को वृद्धावस्था पेंशन, विधवा पेंशन और दिव्यांग पेंशन की राशि में बढ़ोतरी करनी चाहिए। उन्होंने कहा है कि बढ़ती महंगाई में जो पेंशन की वर्तमान राशि मिल रही है उसे जीवन यापन करना मुश्किल है। हालात यह है कि पेंशन की राशि पाने के लिए लाभुकों को सरकारी कार्यालय का चक्कर लगाने पड़ते हैं, तब जाकर उनके खाते में राशि आती है। शंभू चौधरी ने कहा है कि यही हालत आंगनबाड़ी सेविका तथा सहायिका की भी है। रांची पुलिस ने गढ़वा के होटल से चार अपराधियों को पकड़ा। रांची पुलिस की टीम ने गढ़वा के सहिजना स्थित होटल नवनीत से चार अपराधियों को पकड़ा है। पुलिस की टीम चारों को रांची लेकर आई। बताया जा रहा है कि पकड़े गए चारों अपराधी रांची के बिरसा चौक स्थित डीपी ज्वेलर्स में हथियार के बल पर एक पॉइंट पाँच जीरो करोड़ रुपए की हुई जेवरात लूटपाट के मामले में शामिल थे। हालांकि रांची पुलिस ने इसकी पुष्टि नहीं की है। वहीं गढ़वा पुलिस ने चार अपराधियों के होटल से पकड़े जाने की बात स्वीकार की है। बताया जा रहा है कि रांची पुलिस को गढ़वा के एक होटल में अपराधियों के रुकने की गुप्त सूचना मिली थी।
रथ यात्रा में शामिल हुए सीएम हेमंत, पत्नी भी रही मौजूद। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren रविवार को ऐतिहासिक जगन्नाथपुर रथ यात्रा महोत्सव में शामिल हुए हैं। इस अवसर पर आयोजित पूजन अनुष्ठान कार्यक्रम में सम्मिलित होकर उन्होंने महाप्रभु का आशीर्वाद प्राप्त किया। उन्होंने भगवान जगन्नाथ, भाई बलभद्र और बहन सुभद्रा की विधिवत पूजा अर्चना कर राज्यवासियों की सुख, शांति, समृद्धि एवं उन्नति की कामना की। मुख्यमंत्री ने राज्य की समस्त जनता को रथ यात्रा की बधाई और शुभकामनाएँ दी है। मुख्यमंत्री ने आस्था एवं भक्ति के समागम में मौजूद हजारों श्रद्धालुओं के साथ जय जगन्नाथ के जयकारे लगाए और रथ की रस्सी को हाथ लगाकर भगवान जगन्नाथ, भाई बलभद्र और बहन सुभद्रा को मौसी बाड़ी के लिए आगे बढ़ाया। देवघर में पुरानी बिल्डिंग ढहने से तीन की मौत, चार घायल। देवघर शहर के शिवगंगा तट से सटे सीता होटल के पास सीताकांत झा का पुराना तीन मंजिला मकान के ऊपरी दो तले सुबह तेज आवाज के साथ ढह गए। मकान में किराएदार रह रहे थे। सूचना मिलते ही एनडीआरएफ की टीम राहत और बचाव में जुट गई। मलबे में नौ लोग दबे थे, जिनमें से तीन लोगों की मौत हो गई, वहीं छह लोगों की जीवित हैं, जिनमें से चार लोगों का इलाज जारी है। मृतकों में दो पुरुष हैं व एक महिला शामिल है। बिहार से सटे दर्दमारा के रहने वाले सुनील कुमार यादव, उनकी पत्नी सोनी देवी और पुत्र सत्यम कुमार और चाय दुकान चलाने वाली पूनम देवी मलबे में दबे थे। रेस्क्यू के दौरान दो पुरुषों को निकाला गया, लेकिन दोनों को डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया। वहीं एक महिला की भी मृत्यु हो गई है। बांग्लादेशी घुसपैठियों की पहचान के लिए जल्द कमेटी का गठन। Jharkhand हाईकोर्ट की सख्ती के बाद लंबे समय से जिले में उठ रहा बांग्लादेशी घुसपैठियों का मामला इस बार अंजाम तक पहुँच सकता है। हाईकोर्ट द्वारा इस मामले में उपायुक्तों से रिपोर्ट मांगे जाने की बात सामने आने के बाद जिला प्रशासन अपनी तैयारी में जुट चुका है। हालाँकि इस संबंध में जिला प्रशासन को सरकार या कोर्ट की ओर से अब तक किसी प्रकार का आदेश निर्देश नहीं मिला है। इधर मामले की जाँच के लिए उप विकास आयुक्त सतीश चंद्रा की अध्यक्षता में एक उच्च स्तरीय कमेटी गठित करने का प्रस्ताव है, जिसमें अपर समाहर्ता राजमहेश्वर व ईआरओ शामिल होंगे। Jharkhand विधानसभा चुनाव से पहले कुणाल षाड़ंगी ने भाजपा को छोड़ा। Jharkhand विधानसभा चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी का नेता कुणाल षाड़ंगी ने इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने भाजपा को बाय बाय कह दिया है। सोशल मीडिया एक्स पर उन्होंने अपने इस्तीफा की कॉपी पोस्ट करके यह जानकारी दी। कुणाल षाड़ंगी ने भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी को संबोधित इस पत्र के विषय में लिखा है, पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से त्याग पत्र। उन्होंने कहा है कि गहन चिंतन एवं आत्ममंथन करने के बाद यह फैसला किया गया है। कुणाल षाड़ंगी ने आगे लिखा है कि पिछले कई महीने से महसूस कर रहा हूं कि कई बार पूर्वी सिंहभूम जिले की बुनियादी समस्याओं से जुड़े विषयों और संगठनात्मक विषयों को आप तक पहुंचाया, अन्य वरीय पदाधिकारी के भी संज्ञान में लाया, लेकिन पार्टी ने जिले के महत्वपूर्ण मुद्दों के प्रति सदैव उदासीन रवैया अपनाया।
रांची सासाराम इंटरसिटी एक्सप्रेस में भारी मात्रा में शराब बरामद। जापला आरपीएफ ने रांची सासाराम अठारह छः सौ पैंतीस इंटरसिटी एक्सप्रेस में छापेमारी अभियान चलाया। इस छापेमारी अभियान में Jharkhand से बिहार तस्करी कर ले जाई जा रही भारी मात्रा में शराब के साथ मोहम्मदगंज थाना क्षेत्र के कदंडा गांव निवासी सूर्यमल कुमार भुइयां को गिरफ्तार किया गया है। आरपीएफ जापला पोस्ट के निरीक्षक राजेश कुमार मीना व उप निरीक्षक कार्तिक बिंजा के नेतृत्व में की गई छापेमारी में देसी व विदेशी शराब बरामद की गई। देसी शराब 180 एमएल की 740 बोतल व 375 एमएल की अंग्रेजी शराब की 70 बोतल के साथ सूर्यमल कुमार भुइयां को पकड़ लिया गया है। रांची में भव्य रथ यात्रा में उमड़ा जनसैलाब। Jharkhand की राजधानी रांची में मुख्यमंत्री Hemant Soren ने रविवार को पत्नी कल्पना सोरेन और अपने एक बेटे के साथ रथ यात्रा में भाग लिया। रथ यात्रा में रांची के सांसद संजय सेठ, Jharkhand प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर, Hemant Soren की पत्नी और गांडे की विधायक कल्पना सोरेन, उनका एक बेटा कांग्रेस नेता सुबोध कांत सहाय, हटिया के विधायक नवीन जायसवाल भी रथ यात्रा में शामिल हुए। पाँच बजकर ग्यारह मिनट पर रथ से सीढ़ी को हटा दिया गया। इसके बाद रक्षाबंधन हुआ और मुख्यमंत्री ने थोड़ी देर के लिए रथ खींचा। देवघर मकान हादसे के मृतकों के परिजनों को एक एक लाख। देवघर में तीन मंजिला मकान गिरने से तीन लोगों की मौत हो गई और चार लोग घायल हैं। क्षेत्र के सांसद निशिकांत दुबे ने मृतकों के लिए एक एक लाख की राशि दुर्घटना राहत कोष से दी जाएगी। निशिकांत दुबे ने सोशल मीडिया एक्स पर जानकारी दी है कि सुबह देवघर में हुए मकान दुर्घटना में मृतकों को एक एक लाख की राशि दुर्घटना राहत कोष से दी जाएगी। वहीं देवघर में रविवार को सुबह सुबह बड़ा हादसा हुआ था। सीता होटल के पास तीन मंजिला इमारत गिर गई। इस हादसे में तीन लोगों की मौत हो गई थी। Jharkhand सरकार में साढ़े चार साल में ग्यारह हजार नौकरी। Jharkhand में हमेशा से ही बेरोजगारी सबसे बड़ा मुद्दा रहा है। चुनाव के वक्त सभी राजनीतिक दल लाखों की संख्या में नौकरियां देने की बात करते हैं, लेकिन सत्ता में आते ही वो वादा कहीं गुम हो जाता है। बता दें, राज्य में सबसे अधिक युवा सरकारी नौकरी की तैयारी में रहते हैं, लेकिन नियुक्ति प्रक्रिया इतनी धीमी है कि तैयारी करते करते लोगों की उम्र तक निकल जाती है, लेकिन नियुक्तियां नहीं हो पाती। मौजूदा समय की भी यही कहानी है। बीते साढ़े चार सालों में सरकारी नौकरियों की बात करें तो Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने अब तक केवल दस हज़ार इकतालीस लोगों को नियुक्ति दी है, जबकि चौवालीस हज़ार से अधिक नियुक्तियां प्रक्रिया में है। कोल्हान में नक्सली बंद को लेकर रेलवे हाई अलर्ट पर। माओवादी और नक्सली नेताओं के एनकाउंटर के विरोध में नक्सलियों के विभिन्न संगठनों ने 9 को रात 12 बजे से लेकर 10 जुलाई की रात 12 बजे तक कोल्हान प्रमंडल बंद बुलाया है। यहां सबसे ज्यादा नक्सलियों के खिलाफ पुलिस की ओर से कार्रवाई की गई है।
यही वजह है कि नक्सलियों के रेड जोन से गुजरने वाली ट्रेनों की आवाजाही पर नज़र रखी जा रही है। 9 से 10 जुलाई की रात तक नक्सलियों के इस ऐलान से ट्रेनों की रफ्तार कम करने को कहा गया है। बता दें, मुंबई, दिल्ली, कोलकाता समेत अन्य स्थानों की ओर से जाने वाली एक्सप्रेस ट्रेनों में सुरक्षा के व्यापक इंतजाम रहेंगे। धन्यवाद।